ये हैं अरुन कुमार जो आज इस समय मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद होंगे और आज वही आपको पेपर लीक की सारी सच्चाई आपको बताएंगे सर नवश्कार सबसे पहले तो मैं आज तक की टीम और सुदिर सर आपका दिल सद हन्यवाद करूँगा क्योंकि आपने उन लाखो चात्रों के दर्द को समझा और हमें अपनी बात रखने का अफसर यहाँ पे दिया मैं पेशे से एक टीचर हूँ और यूटूब पर मैं रीजनिंग पढ़ाता हूँ और ये जो टेलीग्राम चैनल है ये मेरा ही है और मैं इसको तथ्य वाइज या सिस्टम सीक्वेंस वाइज समझाऊंगा कि किस परकार मेरे पास पेपर आया और मैंने कैसे कब इसको पोस्ट किया है सबसे पहले देखिए ये फरवरी 18 का टेलीग्राम अकाउंट है जिस पर लिखा है अरून सर रीजनिंग इस पे लिखा है ये जो पेपर बताया जा रहा है यूपी पुलिस कॉंस्टेबल मौनिंग शिफ्ट का है जो एक्जाम अभी परिक्षा केंदरों पर चल रहा है ये मुझे किसी चात्र ने भेजा है मैं इस बात की पुष्टी नहीं करता कि ये वही पेपर है जो अभी परिक्षा केंदरों पर चल रहा है ये आपने पोस्ट किया है 18 फरवरी को 9 बज कर 16 मिनट पर तो आप ये कह रहे हैं कि 9 बज कर 16 मिनट पर आपको ये जो आपने यहाँ पर लगाया है प्रश्ण पत्र ये आपको मिल गया था हाँ सर मैं इसके बारे विस्तार से बताऊंगा ये टेलिग्राम चैनल मेरा ही है और फरवरी 18 को 8 बज कर 57 मिनट पर मेरे पास एक छातर का जो है पीडिएफ आया और उसने कहा कि ये सर पेपर वही है जो अभी मौर्निंग शिफ्ट में 18 की सुभह को चल रहा है तो इसलिए मैंने आप दावा भी किया था कि मैं इस बात की पूश्टी नहीं करता इस बात का सच्टो पेपर होने के बाद ही पता लगेगा लेकिन सैयोग से ये कुश्चन पेपर मौर्निंग शिफ्ट का नहीं था मौर्निंग शिफ्ट में जो पेपर शुरू हुआ था कितने बज़े शुरू हुआ था सर वो दस से बारा वो 10 से 12, 10 बजे पेपर शुरू होने वाला है और आपके पास सवा 9 बजे उसका जो answer sheet है वो आ जाती है एक बार मैं आपको वापस दुबारा पहले वाले उस पर हम लेकर जाना चाहेंगे आपको यह देखे, 10 बजे पेपर शुरू होने वाला है और आप 9 बजकर 16 मिनट पर यह कह रहे हैं कि मेरे पास answer sheet आ गई अभी इसमें में बात क्या है सर यह पेपर morning shift में नहीं मिला इसलिए मैंने लाज़ भी दिया कि बेफिकर रही है 45 मिनट पहले आपको भी कैसे पता होगा कि यह वही पेपर है या नहीं है यह शाम को जो पेपर होने वाला था कितने बज़े होता है वो तीन से पांच की शिफ़ता है तीन से पांच वो तीन बज़े वाला जो question paper था यह वो पेपर था जो इन्हें सवा 9 बज़े मिला जी उसके बाद क्या हुआ यह जो मुझे पेपर बेसिकली मिला था अगली slide लगा यह गा एक बार यह जो पेपर मुझे मिला था मुझे एक छातर ने भेजा था और यह उस चातर ने मुझे संडे यानि रवीवार को 18 तारीक को ही मुझे भेज दिया था और यह मुझे 8 बज़ कर 57 मिनिट पर प्राप्थ हुआ था और बच्चे ने मुझे कहा था कि सर यह उस morning shift का paper है लेकिन जब इसे match किया गया तो यह उसी दिन की शाम वाली shift को मिला morning shift का नहीं था लेकिन शाम वाली shift में जो परिक्षा हुई है यह उसका question paper था अब हम अगली slide पर जाते हैं और मैं यह भी चाहूँगा कि हम वो question paper क्या था वो answer sheet कैसे लिखी हुई थी वो भी हम आपको आगे पता सके हैं वो भी हम आपको आगे दिखा सके देखिए यह देखिए उसी page की एक और copy जो की दूसरी handwriting में लिखी हुई थी वही copy हमें एक और जगह प्राप्त हुई तीन बज कर 31 मिनिट पर यानि यह paper भी same था और यह भी same था लेकिन इसमें handwriting दूसरी थी तो इसका मतलब है कि कहीं और से leak हुआ है इसका मतलब जो answer sheet है वो कई जगाओं से leak हो रही है और कई लोगों ने अलग-अलग handwriting में उसकी जवाब जो है वो लिखकर आगे लिख किये हुए अच्छा जी तो और देखिए लिख रहे हैं इसमें कि काफी लड़के इसे share कर रहे हैं बोल रहे हैं आने वाली shift का ये question paper है ये आप देखिए और ये छे पचपन पर सर message आगे है कि ये paper match है और छे पचपन पर ये message आता है कि सर ये paper match है अब हम अगली slide पर चलते हैं देखिए आगे और क्या है आपके लिए अब ये हमारे पास सर question और answer सो लेए सबसे जो महतपूर्ण बात है जो चातरों को देखनी चाहिए और जो लोग जाच कर रहे हैं सरकार की तरफ से जो committee बनी हुई है उसे भी जो देखना चाहिए ध्यान से वो सबसे महतपूर्ण सबूत ये है अरों जी अब बताई आप सर ये देखे पेपर कितने सुकून से कितने अराम से लिखा गया है इसमें दो इंक का इस्तिमाल किया है रेड में answers लिखे गए है और ब्लैक में या पे question लिखे गए है इसका मतलब जिसने भी ये paper आउट किया था उसके पास भरपूर समय था कोई जल्द बाजी नहीं क्योंकि अमूमन जब paper आउट होता है तो उसमें हिंट लिखे जाते है यहाँ question लिखे और उसके साथ answer अब मैं answer match कराता हूँ sir मान लिजे कि हमारे पास ये सवाल था when diagram से सवाल एक संबन रखता था कि इसमें answer क्या बनेगा तो ये चार options आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे है इन चार options का जो इन्होंने answer लिखा है वो लिखा है C plus A plus B C plus A plus B का अर्थ ये है कि ये expression का सही उत्तरता C A और B ये जो option यहाँ दिया है C plus A plus B वो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे है तो इसका मतला जो answer पहली बात हो ये कि answer sheet में जो सवाल दिया गया है वो question paper में है और जो जवाब दिया गया है उसका वो भी बिल्कुल सही जवाब है इसमें sequence इसलिए नहीं मैं चोरा क्योंकि हर पाली में 4 shift होती है चारो shift में question सेम होते लिगे इनका sequence अलग अलग होता है अब आप दूसरे प्रशन पर आईए ये एक mathematical operation का question है और इसके चार विकल्प है solve करने के बाद 20 ये आगे 70 है 62 है 57 है 38 है इसका उत्तर आपको यहां दिखाई देगा ये रहा 70 इनोंने लिख रखा इस प्रशन का solution ये रहा 70 इसी शीट के अंदर जी आगे और भी सवाल आप मैच करते हैं सर जैसे आकरती का है इसमें प्रशन होता है कि कौन सी आकरती है इसमें आपको यहां पे mirror image की बात करते हैं इसकी तो mirror image की जो आकरती है वो आकरती वाला सवाल यहां पे दिया गया है आकरती X की सही जगे ये रहा ये आकरती X के लिए यहाँ पे लिखा गया है ये आकरती वाले सवाल का उत्तर था और उसके बाद word formation से question आया था हमारा reasoning में ये environment शब्द से इस letter का उस्तमाल करते हुए कौन सा शब्द बनाया जा सकता है और वहाँ पर इसका उत्तर है आप option में देखेंगे clearly लिखा हुआ है I-M-I-N-E-N-T E-M-I-N-E-N-T जो option C है वो है imminent इन्होंने फिर इस Venn diagram के question को भी दिया ये जो Venn diagram का question आप यहाँ पे देख पा रहे थे तो इन्होंने इसे लिखा 3-0 है तीन circle बना के इन्होंने इस चीज़ को represent दिया 3-0 का मतलब ये सर बेसिकली boys athletes और students का जो diagram बनना था तो उन्होंने सही तरीके से तो इसे नहीं रखा लेकिन ये confirm है कि ये इसी question का answer था लेकिन यहाँ पे इन्होंने option के साथ match कर दिया 31 और 3-0 दिये गए है जी अब हम अगले उस पर चलते हैं एक और slide आपको दिखाते हैं जिससे आपको ये साबित हो जाएगा कि ये paper पहले बाहर कैसे आ गया ये भी शायद अभी वही slide गलती से लग जाए अब देखिए ये slide देखते हैं ये sir खेले उत्करश्ट परदर्शन के लिए 2023 में अरजुन पुरुसकार जीता किस क्रिकेटर ने अरजुन पुरुसकार जीता जब आप देखिए लाल रंग से लिखा हुआ है मौमद शमी और इसी same language में sir आपको इसका ये question ये पढ़िए और ये उत्तर के देखिए ये असली question paper है इसमें क्या लिखा है देखिए निमलिकित में से किस क्रिकेटर ने खेलों में उत्करश्ट प्रदर्शन के लिए वर्ष 2023 का अरजुन पुरुसकार जीता और फिर ये options है और उस option में option A है मौम्मद शमी और यहां भी मौम्मद शमी ही सही जवाब लिखा हुआ है हाथ से अच्छा दूसरा सवाल है sir मैनमार की मुद्रा क्या है और उसका अंसर काटके इन्होंने कयात लिखा है अब आप देखेंगे सबसे उपर आपका ध्यान जाएगा कयात निम्न लिखित में से किस देश की आधिकारिक मुद्रा है पहला ही सवाल है और उसमें option C है मायनमार तो ये इसकी पुष्टी सेम यहां पे हुई है निम्न में से कौन सा भारत का सर्वोच्चम सेन्य पुरुसकार है और यहां लिखा है परमवीर चक्र तो सर आप इस उत्तर को देख कोशन 21 पर आपका ध्यान जाएगा ये रहा निम्न लिखित में से कौन सा भारत का सर्वोच्चम सेन्य पुरुसकार है और option A है परमवीर चक्र ये भी यहाँ पर लिखा हुआ है अच्छा आगे आया सर, mobile application और यहाँ पर विदेश मंत्राले है तो इसी से related हमें यहाँ पर option यहाँ पर ज़रूर नजर आएगा एक mobile application यह रहा सर ताकि बच्चे को वो option पढ़के ध्यान आजाए और यहाँ पर option B विदेश मंत्राले यह देखे यहाँ लिखा हुआ है चंद्रयान 3 के रोवर का क्या नाम है और यहाँ पर लिखा हुआ है प्रग्यान आप जब इस उत्तर को ढूंडेंगे सर सबसे उपर question number 15 आपको दिखाई देगा चंद्रयान 3 के रोवर का नाम क्या है और option C है प्रग्यान और वहाँ पर भी सही जवाब लिखा हुआ है और एक सर है हाल ही में प्रधान मंत्री उत्तर प्रदेश में निमलिखित में से किस स्थान पर स्वर्ववेद महामंदिर का उध्गाटन किया है और option A में सही जवाब है वो है वारानसी तो ऐसे अगर हम चाहें समय का भाव है हम पूरे 147 प्रशन इसमें से match करा सकते हैं आप ये कह रहे हैं कि 150 प्रशन का ये question paper था 150 में से 147 जो प्रशन थे वो बिलकुल ठीक match कर रहे थे और उनके जवाब बिलकुल सही थे अगली slide पर चलेंगे सर अब अगली slide आपको दिखाते हैं देखी उस बात की पूस्ती मैं कर रहा हूं कि मेरे पास वो paper आया था और वो हूब हूब मैच कर रहा था लेकिन 17 की पाली में जो exam हुआ था evening shift का इसका मुझे बच्चों ने screenshot बेजा कि सर ये 17 वाला भी out था अब आप सर यहां पर जहांच से देखेंगे तो ये 1 बज़कर 42 मिनिट पर ये paper out हो गया है ये 17 तारिक किया बात कर रहे हैं 17 फरवरी को जो paper 3-5 होना था वो 1 बज़कर 42 मिनिट पर आपके पास आ जाता है यहां और ये किसी चातर ने बेजा है ये किसी चातर ने मुझे screenshot बेजा कि सर हमारे पास ही आया है तो इस दावे की पूस्टी तो मैं नहीं करता लेकिन चूंकि पिछला मुझे पराप्त हुआ तो मैंने आपको वो हूबव यहां पर दिखा दिया है इसका मतलब ये है कि evening shift में दोनों ही paper आउट थे और सुधीर सर मैं तो ये कहूंगा कि जब दोनों ही shift आउट थी तो इसमें पूर्व सभावना है कि सुभे की shift भी out हुई होगी वो बड़े पैमाने पर नहीं हुई वो बात अलग है लेकिन ये बड़े पैमाने पर है तो इसका साक्षे देने के लिए मेरे पास हजारों शात्रों के message है WhatsApp पर और comments भी आए हुए है YouTube पर इसमें सर एक और जो गडबड़ी देखने को मिली बहुत सारे बच्चों ने मुझे message किया था कि सर हमारे paper पर seal गायब थी जब भी कोई प्रशन पत्र मिलता तो उसके बीच में यहाँ पर seal लगी होती है तो बहुत सारे questions में वो seal भी गायब थी अब हम यह नहीं कहते कि वो leak paper ही होंगे हो सकता है कि पीछे से कोई defect उसमें आया हो लेकिन काफी चात्रों की शिकायत थी question paper के उनके seal missing थी जी तो उसी से related मैंने query यहाँ पर आपको दिखाई है तो बरी संख्या में यह चात्र आपको बता रहे हैं कि seal नहीं थी question paper पर seal नहीं थी seal गायब थी या तो उनको पहले ही छेडखानी उसमें की गई होगी जी अगली slide अब आपको एक और slide हम दिखा रहे हैं यह सर टेलीग्राम पे बहुत सारे दलाल और कुछ ऐसे ग्रूप सेक्टिव थे जिन्होंने बच्चे को बहला फुसला कर मन माने तरीके से payment ली है अब आप यहाँ पर देखिए इन्होंने दे दिया UP police question out और यह second shift दे दिया सो रुपे question fake होई no guarantee पान सो रुपे question fake होई तो refund की guarantee जी मतलब यह इतना कह रहे हैं कि इसमें refund भी हम आपको देंगे और यह scanner जारी किया गया था पेटीम का यह भी जाच का विशे है कि यह किसका scanner था क्योंकि यह screenshot भी मुझे बच्चे ने भेजे हैं इस paper को बहुत बड़े पैमाने पर लीख होने का सबसे बड़ा कारण यह है कि जब एक छात्र के पास paper आ गया उसने अपने पैसे को cover करने के लिए शायद दूसरे को दिया होगा उसने तीसरे को दिया होगा और last में हाल यह हुआ कि यह paper 500 रुपे के माध्यम से गैरंटी 100 रुपे में refund की no guarantee बतर लास्ट में सोचा कि जितना चाहिए उससे हम वसूल लें लास्ट में यह था तो हमने बारकोड आपको पूरा दिखाया है तो उतर प्रदेश पुलिस को जाच करते समय यह भी देखना चाहिए कि यह कौन से लोग थे जो लगातार सक्रिय थे सोशल मीडिया पर जो पेटियम का यहां पर scanner वो दे रहे हैं और कह रहे हैं कि आप इस यहां पर हमें पैसा जमा करवा दीजिए और हम आपको question paper अभी solve किया हुआ question paper आपको अभी हम भेज देंगे और यह देखिए यह तमाम चीज़ें यह लिखा भी है सर यह match हो गया second shift का यह match हो गया है second shift का अच्छा तो यह सारे जो groups हैं यह सब active हैं और बता रहे हैं कि question paper match हो रहा है जो लोग इसे या तो बेच रहे थे अब हम यह मान कर चलते हैं अरुन जी कि मान लीजी अगर यह question paper बिक रहे हैं हम यह कह नहीं सकते कि यह बिक रहे हैं या नहीं बिक रहे हैं यह सपश्टी करन पहले हैं हमें नहीं पता बिके हैं या नहीं बिके हैं लेकिन मैं आपसे यह कहता हूँ कि मान लीजी अगर यह question paper बिक रहा है तो क्या परिदिए हैं, ये बचों के दावे हैं, हम यहाँ पे उनका प्रतिनित्व करते हैं. कोई कहरा सर मैंने पांच लाग में मेरे किसे स्टूडेंट के पास ऐल्रेडी ये पेपर आ गया है. ये पेपर के पहले की ही खबर थी आपकी ही बात करते हैं कि चलिए चार लाक मान लेते हैं और साथ हजार चारसो की ये भरती थी तो अगर मान ले कि हजार बच्चों से भी ये लिया गया होगा यानि अगर हम देखें कि 50 लाख बच्चों ने ये इम्तिहन दिया है उन 50 लाख मैंसे अगर 1000 बच्चों ने भी 4 लाख रुपे में अगर ये खरीद लिया तो ये सीधे कितना कितना पैसा हो गया 400 करोड रुपया ये हो गया तो इसके पीछे कोई बड़ा माफिया भी अक्ति होगा इस बात की जांच सरकार को तुरंट करानी चाहिए दिगी सर पेपर लीक हुआ या नहीं हुआ ये निरने देने वाले हम तो यहां कौन है लेकिन ये बात सरकार को जांच करनी है जांच जंसियों को ही जांच करनी है चुकि हम से यूपी भरती बोड ने आज 11 बजे एक विग्यपती जारी की ती जिसकी चर्चा अपने की उन्होंने का था कि आप अपने साक्षय रखिये हम अपने साक्षय वहाद देने के बाद आपके इस मंच पर आई हैं ये सेम साक्षय हम भरती बोड को भी भेज चुके हैं जांच के लिए तकि वो भी अपना कोई निरने दे और बच्चों को बहुत उम्मीदे हैं क्योंकि उन्हेंने सालों से इस परिक्षा की वेट की पात साल बाद ये परिक्षा जो है जाके इस बार हुई थी सबसे ज़्यादा अब भ्यारतियों के शामिल होने का कारण भी यही था कि बीच में पात साल में यूपी पुलिस की कोई भरती आई नही थे इस पर हम आएंगे एक बार आपको हम दوبारा से स्क्रीन पर वो कॉश्चन पेपर दिखाना चाहेंगे और वो आंसर शीट दिखाना चाहेंगे जो हम आपको बीच में हम दिखा रहे थे ताकि वो answer sheet यहां पर लगी रहे आपको उस बात का अंदाजा हो जाएगा तो अब मैं धीरे धीरे आता हूँ अच्छा देखिए हमारी टीम ने इसे scan भी किया है जब हम आपको यह show दिखा रहे हैं तो हमारी टीम ने इसे scan किया और यह नाम आया है अभिनाश कुमार रंजन यह नाम आया है तो यह वैसे तो काम police को करना चाहिए था या investigators को करना चाहिए था उनके लिए हमी ने यह काम भी कर दिया तो उस समय जो code दिया हुआ था पे टीम का उस पर जब हमने scan किया तो यह नाम आया है और एक बार वापस आपको उस code पर लेकर जाते हैं ये अभिनाश कुमार जो हैं ये क्या कह रहे थे नहीं ये वाला नहीं आप जो code वाला था देखिए ये है इस code पर हमने किया और ये code पर जब हमने scan किया है तो ये नाम आ गया है पेमेंट screenshot वाले को पहले reply मिलेगा अब बहुत message आ रहे हैं यानि जो payment करके screenshot भेज़ देगा उनको तो देखिए लगातार ये सब आ रहा था अब हम वापस आते हैं जहां हाथ से लिखी हुई answer sheet आपको देखने को मिलेगी लाल रंग से जिसमें जवाब लिखे हुए है जो दूसरे नंबर की slide है ये वाली नहीं जो दूसरे नंबर की slide है वो आप लगाईए जहां पर question paper बीच में आपको दिखाई देगा और answer sheet भी आपको दिखाई देगी देखिए अब मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ अरुन जी कि ये जो हाथ से लिखा हुआ answer sheet है ये ऐसा लगता है बड़े इत्मिनान से किसी ने लिखा है ये जल्दबाजी में नहीं लिखा क्योंकि handwriting बड़ी साफ है बहुत अच्छी तरीके से समझ में आया है कि ये लोगों को उस इसे सबसे इसको बनाए गया है मैं आपसे दो बातें जानना चाहता हूं इसका मतलब ये है कि ये बड़ी तसलिषे किसी ने लिखा है मतलब हम ये मालने कि ये काफी पहले ही लीख हो गया होगा उसके पास कई घंटे का समय होगा ये सब लिखने का? या कुछ घंटे पहले बेज देते हैं तो हम ये मान सकते हैं कि पेपर या तो वहाँ से आउट हुआ है जहाँ पेपर चपता होगा या फिर बहुत सारे सेंटर्स हमारे पास थे क्योंकि इतनी बड़ी भीड को आयुजित करने के लिए परिक्षय आउजित करने के लिए काफी सेंटरों की आउशकता पड़ी जिसमें पब्लिक और प्राइवेट संस्थान भी थी सरकारी संस्थान भी थी तो कही ना कहीं से प्रबल संभावना है कि वो चीज़े आई होंगी अब जितनी आसानी से लिखा है क्योंकि हम तो यहां कुछी दिखा पाए पूरा का पूरा पेपर आप देखेंगे तो मेरे टेलीगराम पर भी मौझूद है और लोगों ने उसको देखा भी और वेरिफाई भी किया है उसके बाद ही स्टूडन्ट जो है सबसे ज़्यादा आक्रोशित है और हम इस चीज़ को यहां यह समक्षित तथ्या देने के लिए में मकसद यही था कि इसकी नयाएक जाच हो और जाच से इस वर्ती को जल्द से जल्द रद किया है अरुन जी आपका बहुत बहुत शुक्रिया इस पूरी जानकारी के लिए थैंक्यू सो मच्छ एक बात और चाहूंगा आप अपने माद्यम से भी सरकार को कहें कि बच्चे बहुत आस लगाए बैठे हैं जल्द ही इस पर कोई डिसेजन ले और री एक्जाम का फैसला या कम से कम इस पेपर को रद करने का फैसला जल से जल दे ताकि कोई अनोहनी घटना ना हो क्योंकि बहुत सारे बच्चे डिप्रेशन में हैं तो हमें उनके भी मैसेजिस आते हैं कि सर अब हम घरवालों को क्या मू दिखाएंगे हम दो साल से पीजी में रहके तयारी कर रहे हैं बड़ी मुश्किल से हमने फीस का जुगाड किया था और अब हम यहाँ पे तयारी कर रहें लेकिन पेपर आउट हो गया अरुन जी आपकी बात जरूर सब लोग सुन रहे होंगे सरकार भी सुन रही होगे